पर दोनों का लाइन ही बहुता लगे हर चीज उनको कैसे पसंद थी किंग साइज और यहां पर एर डेकर में ओविएसली लो कॉस्ट एर लाइन है तो ओविएसली बुर्डन हर वक्त रहेगा कि कम कॉस्ट में कैसे मैनेज करें और फिर भी इन्होंने सिर्फ इंटरनेशनल रूट पर आगे बढ़ने के लिए उस कंपनी को खरीदा और फिर यह कंपनी को खरीदते वक्त थोड़ा गड़बड हो गया कंपनी जब यह खरीद रहे थे डोमेस्टिक ट्रेवल में नो डाउट नमबर टू पर थी कंपनी ऑके बट प्रॉफिट के अद तक नेगेटिव प्रॉफिट्स आपको पता होगा शायद आपने इतना स्टडी किया रहेगा फैनेस आनलिसिस करते हो अब कंपनी हो के तो एविएशन इंडस्ट्री में काफी कम कंपनी ऐसी जो प्रॉफिट में है और जो कंपनी आ लॉस में है उनके थाउजंस ओफ करोर्स लॉसिंग लॉस मेकिं उनिट्स है इक्सपांशन के मोड में प्रॉफिटाबिलिटी छोड़कर सिर्फ एक्सपांशन पर ध्यान देना यह बहुत गलत है क्योंकि आप जितना एक्सपांड करोगे उतना लॉसस बढ़ते जाएंगे आपके यह उनके समझ भी निया और इंट्रनेशनल रुट पे बहुट ले करने के लिए अक्सपांच के लिए एक्वाइर किया इस कंपणी को डेट लेकर और उस सब्मानने के लिए existing कंपणी को सब्सक्राइब के लीए और डेट के बर्डन में आते के हो ओके now in this case what happens exactly देखिए Kingfisher जो brand है उसको वापस प्रमोट करने के लिए उनने air deccan का नाम भी चेंज गिया और उनने Kingfisher Red नाम रख दिया उसका दो category बना है उनने अगर आपको low air ticket चाहिए तो Kingfisher Red में जाओ और अगर आपको high price ticket चाहिए जहां पर luxury facility चाहिए तो आप Kingfisher का ticket करे दो so Kingfisher जो Red था brand उसमें भले ही low fares थे बट उनको कोई चीज सादर न पसंद ही नहीं दी शायद विजय मालिया को उनने वहां पर भी कुछ facilities ऐसी देने लग गए जैसे कोई low fare में देता ही नहीं है और customer उसमें में बहुत खुश थे air trial बाले customer जिनको low fare में ये सब सुईदा एमिल रही है वो धीरे धीरे सोचने लग गए if Kingfisher Red is better than Kingfisher देने क्योंकि कमदाम और facility जादा कमदाम के comparison में and थोड़ी extra facility के लिए इतना ज़दा air ticket देने ज़रत नहीं है ऐसा लोगों को ज़रत में सुस होने लग गई और धीरे धीरे पूरा गे में ही पलट गया क्योंकि यहां पर होने लग गया ऐसा case जाप Kingfisher के you know travelers धीरे धीरे Kingfisher Red की तरफ डाइवर्ट होने लग गया okay now travelers shifting from Kingfisher to Kingfisher Red because of obviously two reasons good facility and lower Kingfisher के operating cost निकल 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 रहे थे और भी burden में आ गये फिर obviously दीरे दीरे इन्होंने क्या किया Kingfisher Red के दाम बढ़ाने शुरू कर दिये Kingfisher Red के दाम बढ़ने के multiple reasons थे reason number one तो यह था कि अगर facilities दे रहे हो तो obviously आपको price charge करना ही पड़ेगा कब तक low price charge करोगे फिर एक काम करो facilities मत दो तो facilities तो देना ही है तो फिर Kingfisher Red का rate जब बढ़ने लग गया तो public ने, travelers ने क्या किया Kingfisher Red को भी छोड़ा और और cheap airlines के तरफ divert होने लग गया इसका मतलब ना Kingfisher चला, ना Kingfisher Red चलने लग गया because of high price and यह जो high prices थे ना इसके multiple reasons क्या क्या थे देख लेते है पहला तो ticket जदा था failure का reason, reason number one ticket जदा था, अब ticket जदा रहने का reason क्या है, mainly उस वक्त fuel prices बहुत जदा बढ़ने लग गया and recession भी आ गया था 2008 का 2008 recession आपको पता है तो यह recession भी unfortunately, Mahalya Ji के लिए उस ही वक्त आगया अब यह तीनों रीजन इसके वैसे it was a big cause कि obviously Kingfisher Airline along with red is going to be blue okay and इसके वैसे क्या हो गया airline business ना Kingfisher चल रहा है ना Kingfisher Red चल रहा है बहुत प्रावल्म आने लग गगे cash flows के अद तक इतने बुरे वक्त आ गये थे Kingfisher Airline के कि Bangalore Airport and Hyderabad का International Airport इन्होंने landing charges किया तक Kingfisher के landing charges recover नहीं हो रहे इसलिए Kingfisher के लिए policy change कर दी और बड़ा कि तुमारा airline जब हमारे पास land करेगा उसके पहले आपके landing charges हमारे पास जमा होने चाहिए otherwise हम तुमारे airline को land ही नहीं होने देंगे हमारे airport पे तो ये दो airport ने तो literally उनको ban कर दिया था कि आप land पहले करो और बाद में पैसा दो नहीं चलेगा पहले पैसा दो फिर landing करो landing charges के तक उनके इतने बुरे दिन आगे as far as बुरे दिन concern है तो फिर बुरे दिन उनके fuel charges के तक भी थे ये दो companyों ने उनको ban कर दिया था उनको बोला था we won't supply any fuel to you because your outstanding dues are so much and company के policies जो आप delayed payment करते हो ये हमको चलता नहीं है फिर तीसरी company थी जो Indian oil company थी जो इन्होंने बोला कि आपको fuel मिलेगा मगर cash basis पर मिलेगा cash basis airline में ऐसा business होता है cash basis ऐसा logic होता है कि आपके airline में fuel बरने के पहले cash चाहिए तुरंद बरने के बाद नहीं बरने के पहले आप cash deposit करो तो आपका fuel filling start होगा otherwise आपका fuel filling start नहीं होगा तो क्योंकि cash flows पूरे problem में आ चुके थे ये company उनको creditability के लिए तक doubtful किया sure थी कि ये पैसा नहीं आएगा इतने बुरुदीन airlines के आने के बाद business manage करना बहुत मुश्किल हो चुका था तो Vijay Malia ने सोचा क्यों ना बहुत बड़ा पैसा business मिलाया जाए और FDI के लिए try करने लग गे वो बहुत मुश्किल से उनने एतियाद company को convince किया कि वो Kingfisher Airline में invest करे एतियाद company was convinced कि येस we are ready to invest बड उस ताइम पर civil aviation industry इंडिया कि अद तक it was not allowed that foreign company is going to invest in Indian airlines airline business was 100% domestically owned business that time और foreign direct investment उस business में allowed नही था unfortunately फिर इन्होंने government को भी बहुत convince कि कि आपके policy change करो क्योंकि मेरी airline problem में है but government ने उनकी सुनी नहीं government ने बहुत आप application देदो हम consider कर लेंगे but government का red tapism delayed जो होता है हर बाग कोई भी चीज में तो उस हद तक बहुत परिशान हो गय थे और government से कोई approval नहीं मिलने लग गया उस वक्त कि आपको पाई employees where suffering so much okay, pallets लेके, air houses तक everybody was suffering so much कि ओने सोचा कि Vijay Malaya शायद problem में असलिए कुछ महिने उनने अज़ने आज़े किया but उसके बाद जब और उसके बाद रुद इतने problem में थे employee लोग तब Vijay Malaya कुछ और ही चीज में बीजी थे क्योंकि उस वक्त Vijay Malaya was taking audition of models for their calendar Kingfisher calendar बनता है आपको पता है तो उनका auditions लेने में बीजी थे और इतने बीजी शडूल में फिर कहां से मैने जोगा यह सब and फिर जो employees थे उने ने सोचा कि हमारे इतने बुरे दिंग चल रहे और हमारा owner, company का owner यह models का interview, यह audition ले रहा है and somehow it was not digestible for them कि यह bad face बोलते और यह calendar भी launch कर रहे calendar launching का cost कम नहीं होता है तो इसलिए उने ने सुचा कि better रहेगा हम strike नहीं करें, अब हम लोग job ही छोड़ दे सबने job छोड़ा, उसके बाद Kingfisher airline बंद हो चुका था December 2012 में government ने Kingfisher airline का license भी रद कर दिया था, cancel कर दिया था अब बुरे दिन की और limit बढ़ने लग गई क्योंकि bank से लिया हुआ loan वगरा का burden बढ़ने लग गया and उसकी कुछ दिन बाद Kingfisher airline बंद होने के कुछ दिन बाद देखो क्या हुआ government ने वो application की वज़े से FDI अलाओ कर दिया बड उस वक तक Kingfisher बंद हो चुका था and फिर FDI अलाओ किया तो किसके नसीब किसके साथ रेते देखो के एतियाद ने पर्चेस कर ली अमें तब स्टेक करीदा jet airways में so this is how it works okay then slowly eventually things changed again क्या हुआ इंडिया की अद तक Vijay Malya Ji जो है उनको बहुत support मिला support मिला उसका reason भी आपको समझ जाएगा क्यों मिला तो उन्होंने maximum loans लेने start किये और उन्होंने mainly loan लिये PSU bank से what is PSU bank public sector bank government undertaking वाले bank जो हते वो bank mainly इसमें दो bank का मैंने आपको जानमज के नाम दिखा है State Bank of India जिन्होंने Kingfisher को सबसे ज़ादा loan दिया था approximately 1600 क्रोड रुपे का loan था सिर्फ State Bank of India का and IDBI bank इसका तो reason ही कुछ और है आपको बाद में समझेगा तो ये दो bank जो है IDBI bank का भी volume कम नहीं था 800-900 क्रोड का loan IDBI bank ने भी दिया था अब ये जो loans है, PSU bank से almost 17 अलग-अलग different banks से विजे मालिया ने loan लिया था और majority उसमें से PSU थे, आप समझ रहे हो कुछ PSU bank क्यों देते loan PSU bank, they are public sector bank मतलब क्या हो रहा है, हमारे पैसों से चल रहा है वो bank, obviously and 17 different banks से उनने लोन लिया, majority PSU थे private banks उनको loan दिने से incur करते थे, but yes दो bank उसमें भी आगया है private banks में दो bank थे ICICI and HDFC bank उनने बैखुभी से इनको loan दिया because उनने secure किया खुद के पास USL के shares USL is United Spirits and United Spirits के shares पहले खुद के पास गिरवी किये और फिर उसके बाद loan दिया HDFC bank, NICICI bank ने VJ Malia को जब उनका loan recover नहीं हो पा रहा था तो उनने सिधा सिधा stake base दिया और खुद का loan recover कर लिया nothing at risk because bank है boss risk लेने के लिए bank नहीं बनी है इतना ज़ादा risk नहीं ले सकते unsecured loan तो नहीं दे सकते and फिर debt restructuring के अंदर ये लोगों ने apply किया कि हमारी company बहुत मुश्किल में हमारा debt restructure करो तो government के कुछ schemes होते है जहांपे government debt को restructure करता है तो इनके debt को equity में convert किया गया debt को equity में convert किया गया मैं आपको जानकारी देता हूँ debt restructuring में actually होता ऐसा है कि अगर आप repaying capacity में नहीं होते हो loan ले लिया है बट repay नहीं कर पाते हो तो bank के बड़े-बड़े officials के साथ आपकी meeting होती है और आपकी हालात देखते हुए business के हालात देखते हुए वो लोग आपका loan का rate of interest कम करते है थोड़ा tenure बढ़ाते है और आपको comfortable position में लाते है कि आप bank का पैसा धीरे-धीरे वापस लोटा हो इसमें bank का भी फाइदा है जो पैसा नहीं आने वाला था at least हो आ रहा है इसको restructuring बोलते हैं बट इनके लिए तो restructuring का meaning ही कुछ और था इन्होंने सिधा-सिधा debt को equity में convert किया